Hello everyone, I am Pooja और परचम पे मैं आप लोगों के लिए एक नई सीरीज़ लेकर आई हूँ जहाँ पर हम इम्पॉर्टेंट पर्सनालिटी जो आपके एग्जाम के हिसाब से भी ज़रूरी है और उन पर्सनालिटीज़ के बारे में आपको जानना भी ज़रूरी है, हम उन फ्रीडम फाइटर्स के बारे में, उन इंडियाज़ के हीरोज़ के बारे में एक एक करके डिस्कशन करेंगे और काफ़ी सारे स्टैटिक पॉइंट्स और वन लाइनर्स आपको यहाँ पर कवर होंगे जो आने वाले सीजीएल एग्जाम में आपकी मदद करेंगे। तो आज हमारा जो पहला टॉपिक रहने वाला है वो इंडिया के पहले हीरो, पहले सुपर हीरो Raja Ram Mohan Roy जी पे होने वाला है। तो हम इंडिया के रिफॉर्मर Raja Ram Mohan Roy जी के बारे में बात करेंगे। हम आज सीखेंगे Current Affairs में क्यों है ये और स्टैटिक किस तरीके से आप एसोसिएट करेंगे। ठीक है, तो काफ़ी कुछ है इनके बारे में जानने के लिए, सीखने के लिए। तो आइए हम सेशन की शुरुआत करते हैं। लेकिन कहानी आज से शुरू नहीं होती है, कहानी शुरू होती है सेवनटीन सेंचुरी से। आज के समय में कोई भी रिचुअल्स होते हैं, अगर यूथ मानने से इनकार कर देता है या फिर गवर्नमेंट जो हमारी भावना है उनके खिलाफ कोई बिल लेकर आती है, तो आज भी आप प्रोटेस्ट देखते हैं। जैसे कि ट्रिपल तलाक का जब बिल आया था या फिर आप हिंदू मैरिज एक्ट पे कोई बिल आता है तो आपने देखा होगा कि लोग प्रोटेस्ट पे उतर के आते हैं और लोग सड़कों पे आ जाते हैं। ये आज की बात है जब हम 21वीं सदी में रहते हैं। लेकिन आप ज़रा सोच के देखिए, जब भारत का समाज जो था वो बहुत ही ज़्यादा ऑर्थोडॉक्स था, या भारत का जो समाज, अ, सेवनटीन्थ और सिक्सटीन सेंचुरी में जब बहुत ही कंजर्वेटिव था और उसके जब रिचुअल्स को मानने से कोई आवाज़ उठाता हो, कोई उनके रिचुअल्स को, उनके अंधविश्वास को ना मानता हो, तो उस समय क्या हालात बनते होंगे। आइए हम उन परिस्थितियों को भी आज समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो पीडीएफ आपको हमारी website पे मिल जाएगा, आप website से पीडीएफ को ले सकते हैं। तो हमेशा की तरह सजेस्ट करूँगी कि नोट्स खुद से बनाइए जिससे आप लंबे समय तक सारे फैक्ट्स को याद रख सकें। तो कहानी शुरू होती है 1757 से। हम सभी को पता है 1757 में British East India Company Bharat में एक युद्ध लड़ती है जिसका नाम होता है प्लासी का बैटल, और फिर 1764 में एक और बैटल लड़ती है जिसका नाम होता है बैटल ऑफ बक्सर, और दोनों बैटल को जीत जाती है। जीतने के बाद पूरी तरीके से जो भारत पे कंट्रोल हो जाता है वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का हो जाता है। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी देखती है कि भारत के जो लोग हैं वो बड़े ही ऑर्थोडॉक्स हैं, बहुत ही कंजर्वेटिव हैं, बहुत सारे ऐसे रिचुअल्स को मानते हैं या ऐसे अंधविश्वास को मानते हैं, लेकिन इन्होंने सोचा उससे हमें क्या करना, उससे हमें क्या करना, क्या ही फ़र्क पड़ता है अगर हम इनके अगेंस्ट आवाज़ उठाएँगे, अगर हम विडो मैरिज या फिर सती प्रथा, चाइल्ड मैरिज या फिर लड़कियों के एजुकेशन, प्रॉपर्टी राइट्स के ऊपर अगर हमने आवाज़ उठाई तो ये पूरे हिंदू हमारे अगेंस्ट हो जाएँगे और हम तो यहाँ पर व्यापार करने आए हैं, हमको क्या लेना देना। तो ब्रिटिशर्स ने इसके ऊपर कोई आवाज़ नहीं उठाई, जैसा चल रहा था चलने दिया।
फिर 1772 की बात है, 1772 में बंगाल के पहले गवर्नर जनरल बनते हैं वॉरेन हेस्टिंग। और वॉरेन हेस्टिंग सोचते हैं कि चलो जो चल रहा है चलने देते हैं, लेकिन अब इन्हें ना ही इंग्लिश आ, इंग्लिश तो आती है लेकिन ना ही इन्हें संस्कृत आती है, ना वेदों का ज्ञान है, ना कुरान का ज्ञान है। तो इन्होंने क्या किया, जो मुस्लिम है देश के अंदर उनका जो कानून चलेगा वो कुरान के हिसाब से चलेगा, और हिंदुओं की जो अर्थव्यवस्था होगी, हिंदुओं का जो कानून होगा, जो भी लॉज होंगे वो शास्त्रों या वेदों के हिसाब से चलेगा। अब समझ तो है थी नहीं, तो कुछ पादरियों को या फिर कुछ पंडितों को बुलाया और एक्ट बना दिए, कानून बना दिए, और उस हिसाब से हमारा हिंदू समाज रन होने लगा। ये कहानी उस समय की है। और फिर उसी बीच में जन्म होता है हमारे भारत के पहले हीरो का, जिनका नाम था Raja Ram Mohan Roy. और उन्होंने ही ये जो प्रथाएं चल रही थी, जो अंधविश्वास चल रहा था, उसके ऊपर आवाज़ उठाने का काम किया। तो हमें बात करनी है Raja Ram Mohan Roy के पूरे इतिहास के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे कि करंट में न्यूज़ में क्यों है, लेकिन आपको पूरे वीडियो में दो क्वेश्चन मिलेंगे जो कि SSC सीजीएल में पूछे गए क्वेश्चन है। दोनों प्रश्नों का आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में वीडियो के लास्ट में देंगे। तो पहला क्वेश्चन ये है और दूसरा क्वेश्चन आपको वीडियो के लास्ट में मिलेगा। सो, पहला क्वेश्चन ये कहता है कि किसने डेविड हेरे की सहायता से हिंदू कॉलेज एट कलकत्ता की स्थापना की थी? किसने David Hare and Alexander Duff की मदद से हिंदू कॉलेज एट कलकत्ता की स्थापना की थी? और ये चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे दिख रहे हैं, जो भी सही आंसर होगा आप हमें कमेंट में बताइएगा। ये 2009 का आया हुआ क्वेश्चन है। सो स्टार्ट करते हैं। तो न्यूज़ में क्यों है? तो रिसेंटली ट्वेंटी फिफ्थ दो सौ पचासवें नंबर की बर्थ एनिवर्सरी Raja Ram Mohan Roy जी की सेलिब्रेट की गई मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा। 250 नंबर की birth anniversary ministry of culture के द्वारा रिसेंटली सेलिब्रेट की गई और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा Raja Ram Mohan Roy जी का एक आइकॉनिक स्टैचू भी लॉन्च किया गया है Raja Ram Mohan Roy लिबर्टी फाउंडेशन के द्वारा। तो Liberty Foundation Salt Lake Kolkata में जो ऑडिटोरियम है वहां पर बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट किया, इसलिए इन न्यूज़ भी है, मतलब एक Current Affairs का आप इसे हिस्सा भी ले सकते हैं। मैं सारी चीज़ों को हिंदी और इंग्लिश दोनों में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगी और जहां पर रिक्वायरमेंट लगी है मुझे वहां पर मैंने हिंदी में भी चीज़ों को ट्रांसलेट करके डाला है, जिससे सारी ऑडियंस हमारी इस टॉपिक को समझ सके। तो शुरुआत करते हैं हम Raja Ram Mohan Roy के अदर नेम से। तो इन्हें हम पहला सुपर हीरो कह सकते हैं। अच्छा, फेमिनिस्ट वर्ड आजकल बड़ा ही ट्रेंडिंग होता है। फेमिनिस्ट का मतलब क्या होता है? ऐसा कोई पर्सन जो मानता है कि लड़कों को और लड़कियों को, गर्ल्स को और बॉयज़ को इक्वल राइट्स मिलने चाहिए, वो फेमिनिस्ट की बात करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि भारत के पहले फेमिनिस्ट कौन थे? Raja Ram Mohan Roy जी थे, जिन्होंने गर्ल्स और बॉयज़ के इक्वल राइट्स की, equal property right, equal education की बात की। इन्हें हम फादर ऑफ मॉडर्न इंडिया भी कहते हैं। फादर ऑफ मॉडर्न इंडिया, क्योंकि इंडिया में रिफॉर्म लाने का सबसे पहले जो मॉडर्न एरा में काम किया था वो Raja Ram Mohan Roy जी के द्वारा किया गया था।
और इन्हें फादर ऑफ बंगाल रेनेसेंस की के नाम से जाना जाता है, पुनर्जागरण काल के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। तो ऐसे कई सारे नाम Raja Ram Mohan Roy जी के नाम से देखने को हमें मिलते हैं। ठीक है, अगर हम इनके जन्म की बात करते हैं तो 1772 में, मई 22 में Raja Ram Mohan Roy जी का जन्म होता है। बंगाल प्रेसिडेंसी में राधानगर जो कि हुगली डिस्ट्रिक्ट में है, वहां पर इनका जन्म होता है। इनिशियल जो इनकी एजुकेशन होती है अपने गांव में ही अपनी एजुकेशन करते हैं। इनके पेरेंट्स का जो नाम है वो रमाकांत रॉय और त्रिनी देवी होता है। इनिशियल एजुकेशन इन्होंने अपने गांव में की और फिर पटना चले गए। पटना में इन्होंने पर्शियन लैंग्वेज को सीखा और अरबी लैंग्वेज को सीखा। तो अरेबिक में इन्होंने कुरान की स्टडी की और जो बहुत सारी सूफिया फिलॉसफी रही हैं उनकी स्टडी की, और जो बहुत सारे हमारे उस समय के अरेबिक ट्रांसलेशन रहे हैं प्लेटो के, अरस्तु के, तो उस, उनकी भी स्टडी इन्होंने की। हमेशा से ही ये जो रिचुअल्स थे, क्योंकि ब्राह्मण परिवार से बिलोंग करते थे और ब्राह्मण फैमिली में कई सारे रिचुअल्स होते हैं, तो उसके अगेंस्ट रहे हैं, हमेशा से उन बातों का विरोध किया है। तो बातों का जब आप विरोध करते हैं तो आपके पेरेंट्स तो आपसे नाराज़ होती हो ही जाते हैं। तो इनके पेरेंट्स भी इनसे नाराज़ हो गए और जब इनके पेरेंट्स नाराज़ हो गए तो ये हिमालय चले गए। हिमालय में के बाद तिब्बत चले गए और तिब्बत में जाके बुद्धिज्म की स्टडी की, भगवान बुद्ध की जो फिलॉसफी थी उसकी स्टडी इन्होंने की और फिर वापस से बनारस आए और बनारस आने के बाद इन्होंने वेदों की, संस्कृत की और उपनिषदों की स्टडी की। तो आप देख सकते हैं इन्होंने, इनको पर्शिया का भी, पर्शियन लैंग्वेज का भी ज्ञान था, Arabic language, Sanskrit, Buddhism philosophy, Hindu philosophy और मुस्लिम फिलॉसफी, सभी फिलॉसफी के ज्ञान रखने वाले थे Raja Ram Mohan Roy. तो कोई व्यक्ति जब इतनी सारी लैंग्वेज, इन्होंने हिब्रू लैंग्वेज भी सीखी थी जिससे ये जो बाइबल है ना उसकी भी स्टडी कर सके, तो हिब्रू लैंग्वेज, ग्रीक लैंग्वेज की भी इन्होंने स्टडी की थी। तो एक ऐसा पर्सन जो इतनी सारी फिलॉसफी की स्टडी किया हुआ हो, इतनी सारी लैंग्वेजेस को जानता हो, जब वो कोई व्यक्ति अपना तर्क देगा, अपने आर्ग्यूमेंट्स को रखेगा, तो आर्ग्यूमेंट्स कितनी पावरफुल होंगे आप इस बात से ही अनुमान लगा सकते हैं। ठीक है, इसके बाद इन्होंने इनिशियली ईस्ट इंडिया कंपनी में जो है वो क्लर्क की नौकरी करी थी 1803 से 1814 तक। फिर इन्होंने रियलाइज हुआ और इन्होंने क्लर्क की जो नौकरी थी वो छोड़ दी। तो 1814 में इन्होंने क्लर्क की नौकरी छोड़ दी और कैलकाटा चले गए और कहा कि अब मैं बचा हुआ अपना पूरा जीवन जो है वो रिलीजियस रिफॉर्म, सोशल रिफॉर्म और पॉलिटिकल रिफॉर्म में लगाऊंगा। और उसके बाद इनकी कहानी शुरू होती है फादर ऑफ मॉडर्न इंडिया के बनने की। ठीक है, तो इन्होंने विडो रीमैरिज पे काम किया, इन्होंने चाइल्ड मैरिज, पॉलीगैमी को ख़त्म करने की बात की, इन्होंने इक्वल प्रॉपर्टी राइट की बात की। लेकिन सबसे फेमसली जो जिस सब्जेक्ट के लिए Raja Ram Mohan Roy जी को याद किया जाता है वो होता है सती प्रथा। इन्होंने सती प्रथा को ख़त्म कराने के लिए, सती प्रथा पे बैन लगाने के लिए काफ़ी ज़्यादा काम किए। और ये कहानी कब शुरू होती है? 1811 की बात है। 1811 में Raja Ram Mohan Roy जी के भाई थे जगमोहन जी, और जगमोहन जी का निधन हो जाता है, जगमोहन जी की डेथ हो जाती है। और पहले रिचुअल चलते थे कि अगर किसी हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो वॉलेंट्री उसकी जो वाइफ होगी वो सती हो जाएगी। हाँ, कुछ एक्सेप्शंस थे, अगर उस वाइफ के वो वाइफ प्रेग्नेंट है या उस वाइफ की यंग चाइल्ड है तो सती होने से बचा जा सकता है, लेकिन अगर इन जनरल बात करें तो किसी महिला का अगर हस्बैंड की डेथ होती थी तो उसे सती होना पड़ता था। तो 1811 में जो है वो Raja Ram Mohan Roy जी के जो भाई थे जगमोहन जी, उनकी डेथ हो जाती है। जब उनकी डेथ हो जाती है तो उनकी जो भाभी होती है वो केवल 17 साल की होती है, ज़्यादा उम्र नहीं होती है, और वो एक नई साड़ी लेकर आती है, नई साड़ी पहनती है। क्यों? क्योंकि अब उन्हें सती होना है और उन्हें वो काफ़ी अपोज करते हैं, काफ़ी अगेंस्ट होते हैं कि सती ना किया जाए, ना किया जाए, लेकिन कोई उनकी बात नहीं सुनता है और उन्हें सती कर दिया जाता है। और सभी जो पंडित वहाँ पर आए हुए होते हैं वो महासती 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 के नारे लगाए रहे होते हैं। तो इस बात की काफ़ी गहरी चोट जो है वो Raja Ram Mohan Roy जी को पड़ती है कि नहीं यार, ये तो गलत है। एक 17 साल की लेडी, उसके पास कितने सारे ऑप्शंस थे कि वो वापस शादी कर सकती थी, पढ़ाई कर सकती थी, अपनी जीविका खुद चला सकती थी, कितने सारे ऑप्शन थे, ज़रूरत क्या थी सती होने की, ठीक है ना। तो इनके मन में काफ़ी सारे विचार आते हैं और उसके बाद ये सती प्रथा पर काम करना शुरू कर देते हैं। अच्छा, हमारी सोसाइटी में अगर आप कोई भी, जो भी हमारे वेदों में, पुराणों में, ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि कुछ गलत लिखा है, बिल्कुल सही लिखा है, लेकिन आज भी हमारी सोसाइटी में कई सारे अंधविश्वास चलते हैं। और जब कोई भी व्यक्ति इन अंधविश्वासों के खिलाफ आवाज़ उठाता है तो जनता तो विरोध करती है। तो जब इन्होंने सती प्रथा के खिलाफ आवाज़ उठाई, और ये क्या करते थे, जैसे किसी व्यक्ति की डेथ की खबर पड़ती थी तो शमशान घाट खुद ही पहुंच जाते थे, जिससे वो सती होने से किसी भी लेडी को रोक सके। और उन्होंने काफ़ी प्रयास किए, काफ़ी प्रयास किए, और फिर उस समय जो गवर्नर जनरल थे वो विलियम बेंटिंक थे, और विलियम बेंटिंक ने एक फिर फाइनली एक बिल पास किया जो था आपका सती प्रथा के अबॉलिशन का, सती प्रथा को ख़त्म करने का 1829 में। तो विलियम बेंटिंक और Raja Ram Mohan Roy के प्रयास से जो सती प्रथा है वो ख़त्म हो जाती है। लेकिन उस समय एक और बहुत ही बड़े लीडर रहते हैं जिनका नाम होता है राधाकांत देव। क्या नाम रहता है? राधाकांत देव। और वो Raja Ram Mohan Roy जी का बहुत अपोज करते हैं और अपनी एक पार्टी बनाते हैं जिसका नाम होता है धर्म सभा। अपनी कौन सी पार्टी बनाते हैं ये? धर्म सभा एक पार्टी बनाते हैं और काफ़ी अपोज करते हैं Raja Ram Mohan Roy जी का, और कहते हैं कि नहीं, इस बिल को वापस लो, इस बिल को वापस लो, इस तरीके से बातें होती हैं। तो Raja Ram Mohan Roy जी इस बात को इंश्योर करने के लिए कि गलती से भी सती प्रथा का जो बिल आया है वो ओवरटर्न ना हो, उसे वापस ना लिया जाए, इसलिए वो इंग्लैंड जाते हैं। और जब वो इंग्लैंड जाते हैं तो उस समय जो भारत में मुगल रूलर होते हैं उनका नाम होता है अकबर सेकेंड। क्या नाम होता है उनका? अकबर सेकेंड। और यही अकबर सेकेंड जो हैं वो राजा का टाइटल Raja Ram Mohan Roy को देते हैं। तो आज हम Raja Ram Mohan Roy पढ़ते हैं।
तो राजा बेसिकली जो है वो इनका एक टाइटल है, उपाधि है, जो कि अकबर सेकंड ने इन्हें दी थी, क्योंकि इन्होंने सती प्रथा को ख़त्म करने के लिए काफ़ी ज़्यादा काम किया था। तो इतनी सारे फैक्ट आपको यहाँ से सीखने मिले। आइए कुछ और बातें करते हैं। इन्होंने अपना जो पहला वर्क पब्लिश किया था उसका नाम था तुहफत उल मुवाहिद्दीन। इस वर्क को इन्होंने 1803 में पब्लिश किया था और इस वर्क में इन्होंने बताया था कि जो हिंदू की प्रैक्टिसेस चल रही हैं, है ना, हिंदू की जो रिलीजियस बिलीफ है उन्हें एक्सपोज करने की कोशिश की थी अपने इस पहले वर्क से। तो ये इनका पहला वर्क था। ऐसा नहीं है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी एकमात्र ऐसा यूरोपियन ग्रुप आप कह सकते हैं भारत में जिसने इनिशियली फेज में बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया कि भारत के अंदर अगर कोई ऐसी अंधविश्वास वाली चीज़ें चल रही हैं तो उस पर काम करना चाहिए। अगर आप डच को देखेंगे, फ्रांसीसीज को देखेंगे, पोर्चुगल्स को देखेंगे तो इनकी जो कॉलोनीज थी ना, इन्होंने भी अपनी अपनी कॉलोनीज में ये जो हमारे कॉन्सेप्ट चल रहे थे उन पे काम किया था। इन्होंने child remarriage, sorry child marriage को रोका था, सती प्रथा को बंद करवाया था, विडो रीमैरिज अलाउ की थी, गर्ल्स एजुकेशन पे भी इन लोगों ने बात की थी। Raja Ram Mohan Roy से पहले भी कई सारे मुगल रूलर रहे हैं जिन्होंने सती प्रथा के खिलाफ आवाज़ उठाई है या अपनी टेरिटरी में सती प्रथा को ख़त्म करवाया। जैसे कि तुगलक्स की बात करते हैं, अकबर की बात करते हैं, औरंगजेब की बात करते हैं, लेकिन सती प्रथा को पूरी तरीके से ख़त्म करने का जो हम क्रेडिट देंगे वो Raja Ram Mohan Roy जी को देंगे। और उस समय जो गवर्नर जनरल रहे उनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, विलियम बेंटिक। क्लियर? आइए अब हम कुछ और इनके सोशल रिफॉर्म पे चर्चा करते हैं। Raja Ram Mohan Roy जो है वो सोशल रिफॉर्मर के नाम से जाना जाते हैं। और Raja Ram Mohan Roy की जो फिलॉसफी थी वो एकेश्वरवाद पे थी। एकेश्वरवाद का क्या मतलब होता है कि एक ही गॉड है, केवल वन गॉड पर ये काम करते थे और यूनिवर्सल, यूनिवर्सल ब्रदरहुड की फिलॉसफी पे काम करते थे कि सभी जो दुनिया के सभी लोग हैं वो सभी भाई हैं, एक ही गॉड है और वही अनंत है, वही परम है, है ना, इस तरीके से बातें करते थे। तो ये इनकी आइडियोलॉजी या फिलॉसफी थी। तो इन्होंने लोगों के व्यू को जानने के लिए और भी लोगों के अपो जो ओपिनियंस थे उनको जानने के लिए 1814 में आत्मीय सभा की शुरुआत की। आत्मीय सभा मतलब सोसाइटी ऑफ फ्रेंड्स। तो कुछ लोग यहाँ पर सर्कल था फ्रेंड्स का, वो लोग आपस में इकट्ठे होते थे और अपने विचारों को, अपनी आइडियोलॉजी को, है ना, जो कास्ट सिस्टम चल रहा है, कास्ट में जो रिजिडनेस चल रही है, है ना, रिचुअल्स चल रहे हैं, वेदांत के जो आइडियाज़ हैं, उन पर डिस्कशन करने के लिए बेसिकली एक कमेटी बनाई थी जिसका नाम था आत्मीय सभा। तो आत्मीय सभा किसने बनाई थी? Raja Ram Mohan Roy जी के द्वारा 1814 में बनाई गई थी। आगे चल के Raja Ram Mohan Roy जी एक और नई कमेटी, एक और नई सभा बनाते हैं जिसको हम ब्रह्म सभा कहते हैं और बाद में इसे ही हम ब्रह्म समाज के नाम से जानते हैं। तो 1828 में Raja Ram Mohan Roy ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी और ब्रह्म समाज की भी यही आइडियोलॉजीज थी कि जो हिंदुओं के जो अंधविश्वास है या रिचुअल्स है उन्हें ख़त्म करना और एकेश्वरवाद को प्रमोट करना कि भगवान एक है और यूनिवर्सल जो ब्रदरहुड है, भाईचारा है, उसको बढ़ावा देना।
ठीक है, तो यही इनकी लॉजिक्स थी। जो प्रीस्ट चल रहे थे उस समय, प्रीस्ट थे, रिचुअल्स थे, उनके अपोज में थे जो ब्रह्म समाज काम करती थी। हालांकि आप आगे जाके देखेंगे कि ब्रह्म समाज जो है वो दो पार्ट्स में स्प्लिट हो जाती है 1866 में। 1866 में ब्रह्म समाज दो है, जो है वो दो पार्ट में स्प्लिट हो जाती है। रीज़न उसके स्प्लिट होने का ये है कि एक तो विचारधारा या आइडियोलॉजी का डिफरेंस होना और 1833 में Raja Ram Mohan Roy जी की डेथ हो जाना। तो उसके बाद ये जो इनकी बनाई हुई ब्रह्म समाज थी वो स्प्लिट हो जाती है। ठीक है, इसके दो नाम रख दिए जाते हैं। एक तो जो ब्रह्म समाज है वो, तो ब्रह्म समाज को लीड कर रहे होते हैं केशव चंद्र सेन। के, केशव चंद्र सेन जो है वो ब्रह्म समाज को लीड कर रहे होते हैं। और दूसरी होती है आदि ब्रह्म समाज, और आदि ब्रह्म समाज को लीड कर रहे होते हैं देवेंद्रनाथ टैगोर, जो कि फादर ऑफ रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि 1828 में बनाई गई ब्रह्म समाज दो पार्ट्स में स्प्लिट हो गई है। एक है ब्रह्म समाज जिसको केशव चंद्र सेन जी लीड कर रहे हैं, दूसरी है आदि ब्रह्म समाज जिसे लीड कर रहे हैं देवेंद्रनाथ टैगोर जी। ये प्रश्न mppsc 2022 का प्रश्न, सॉरी 21 का, 21 का प्रश्न था, इसलिए इसे भी आपको ध्यान में रखना है। अब इन्होंने ऐसा नहीं है कि केवल सोशल रिफॉर्म करने की कोशिश की है, पॉलिटिकल और एजुकेशनल रिफॉर्म करने की कोशिश भी Raja Ram Mohan Roy जी के द्वारा की गई है। और Raja Ram Mohan Roy जी का जो काम था सती प्रथा को बंद करना, और उसे कंटिन्यू किसने किया है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर। ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी ने भी कई सारे कॉन्ट्रीब्यूशन किए हैं और जो विडो रीमैरिज एक्ट 1856 पास हो पाया था वो ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी की मदद से ही हो पाया था। हम अगला जो आगे टॉपिक लेकर आएंगे, ऐसे ही कुछ नए फ्रीडम स्ट्रगल फाइटर्स जो रहे हैं उनको लेकर आएंगे, जिनमें से हम ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी के बारे में भी बात कर रहे होंगे। आइए अब हम Raja Ram Mohan Roy जी के एजुकेशनल रिफॉर्म्स के बारे में बात करते हैं। तो इन्होंने डेविड हैरे की मदद से हिंदू कॉलेज एट कैलकाटा बनाया था 1817 में। 1817 में हिंदू कॉलेज कलकत्ता में डेविड हैरे की मदद से इन्होंने सेटअप किया। 1822 में, 1822 में Anglo Hindu school and Vedanta college, Anglo Hindu school और वेदांता कॉलेज 1826 में इन्होंने शुरू किया। इनका मानना था कि हमें वेदों की स्टडी करनी चाहिए, उपनिषदों का ज्ञान भी होना चाहिए, लेकिन इंग्लिश, मैथ्स, साइंस है ना, इन सब की स्टडी भी करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपको ग्रोथ करना है तो साइंस का नॉलेज, मैथ्स का नॉलेज आपको होना चाहिए। आप केवल शास्त्रों की मदद से तो ग्रोथ नहीं कर सकते। तो इनका मानना है कि अगर आप एंशिएंट हिस्ट्री को फॉलो कर रहे हैं, एंशिएंट बुक्स को अगर आप स्टडी कर रहे हैं, तो आपको वेस्टर्न जो बुक्स हैं उनकी भी स्टडी करनी चाहिए। तो आधुनिक शिक्षा की ओर जो मॉडर्न वेस्टर्न करिकुलम है उसकी तरफ इनका ध्यान गया। तो इन्होंने कहा कि हमारे जो स्कूल है, कॉलेजेस हैं, उनमें हिंदी, गणित, साहित्य, हिस्ट्री, इन सब सब्जेक्ट की हिस्ट्री कर, जो है सब्जेक्ट की स्टडी करानी चाहिए।
ठीक है, तो ये भी बात हमें देखने को मिलती है। जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले कहा था कि लॉर्ड विलियम बेंटिंक इनके समय पे गवर्नर जब थे तो इन्होंने लोगों ने मिलकर सती सिस्टम के खिलाफ आवाज़ उठाई थी और 1829 में सती प्रथा को बैन कर दिया गया था। और इसी बात को इंश्योर करने के लिए 1813 में ये इंग्लैंड गए थे और उस समय जो मुगल रूलर थे वो अकबर शाह सेकेंड थे और इन्होंने ही इन्हें राजा का टाइटल दिया था। साथ ही साथ जब ये इंग्लैंड गए थे तो इन्होंने इस बात की भी पैरवी की थी कि जो मुस्लिम रूलर्स हैं उनकी जो पेंशन्स हैं, अलाउंस हैं, उनको भी इंक्रीज़ किया जाए। इस बात पे भी इन्होंने जोर दिया था जब वो इंग्लैंड गए थे। और जब इंग्लैंड गए थे और उसके बाद वो वहाँ से लौटे नहीं, वहीं पर ब्रिस्टल में उनकी डेथ हो जाती है 1833 में। तो अगर आप कब, कभी ब्रिस्टल जाते हैं तो आज भी वहाँ पे Raja Ram Mohan Roy जी का स्टैचू प्रेजेंट है। तो जैसे कि मैंने एजुकेशनल रिफॉर्म्स के बारे में ऑलरेडी आपको बता दिया है, इन्होंने ही कहा था कि इंग्लिश, साइंस, वेस्टर्न मेडिसिन और टेक्नोलॉजी की स्टडी करनी चाहिए। काफ़ी सारे स्कूल को सेटअप करने का काम किया, हिंदू कॉलेज 1817 में बनाने का काम किया, 1822 में एंग्लो हिंदू कॉलेज बनाया और वेदांता कॉलेज भी 1826 में इन्होंने सेटअप किया और स्कॉटिश चर्च कॉलेज 1830 में इनकी मदद से ही सेटअप किया गया था। तो इस तरीके से कई सारे एजुकेशनल रिफॉर्म Raja Ram Mohan Roy जी के द्वारा किए गए। अब बात करते हैं प्रेस रिफॉर्म। आप सभी को पता है कि जब हमारा फ्रीडम मूवमेंट चल रहा था तो जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे उनका एक ही ज़रिया था अपनी आवाज़ लोगों तक पहुंचाना, वो थे न्यूज़पेपर, प्रेस के ज़रिए। और आपको पता है कि प्रेस पे जो है वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए गए थे, है ना, जिसके बाद जो है वो अपनी क्रांतिकारी जो विचारधारा है, अपने जो थॉट्स है वो न्यूज़पेपर में हमारे फ्रीडम फाइटर्स जो थे वो पब्लिश नहीं कर पाते थे। तो इन्होंने जो है वो प्रेस फ्रीडम पर भी काम किया है, ठीक है। तो when the press censorship was relax by the Lord Hasting in 1890, तब Raja Ram Mohan Roy जी के द्वारा तीन जर्नल पब्लिश किए गए और उनके तीनों जर्नल बड़े ही फेमस हैं, बड़े इंपॉर्टेंट हैं, जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट है संवाद कौमुदी। संवाद कौमुदी ये वीकली, बंगाली भाषा में वीकली आप कह सकते हैं कि मैगजीन थी या न्यूज़पेपर था, 1821 में इन्होंने पब्लिश किया था। फिर है ब्रह्मनिकल मैगजीन 1821 में और मिरात उल अखबर, ये पर्शियन वीकली था। तो इस तरीके से तीन जनरल पब्लिश किए हैं Raja Ram Mohan Roy जी ने। तो इन तीनों का नाम आपको दिमाग में याद रखना है। संवाद कौमुदी से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन फ्रेम हुए हैं। अब इसका अगर आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये वो सारे लिटरेसी वर्क है जो Raja Ram Mohan Roy जी के ऊपर है, जिन्होंने उन पे काम किया है। इन्होंने बौद्धिज्म पे या फिर हिंदुइज्म में, आपकी कुरान की फ़िलासफ़ी पे और क्रिश्चियन फ़िलासफ़ी पे, सभी पे इन्होंने अपनी बुक लिखी हुई है, ठीक है ना। जैसे कि तुहफ़त उल मुहिद्दीन, ये आपने देखा, वेदांत ग्रंथा, फिर है आपका यहाँ पे कठोप उपनिषद है, मुंडोक उपनिषद है, the defence of Hindu theism है, द परसेप्ट्स ऑफ जीसस, ये बुक बड़ी इंपॉर्टेंट है, बंगाली ग्रामर, फिर आप यहाँ पे history of Indian philosophy, the universal religion, ये सारे जो लिटरेसी वर्क है ये Raja Ram Mohan Roy जी के हैं। तो आप इनका स्क्रीनशॉट लेके एक दो बार इन्हें पढ़िए, जिससे ये बुक्स आपके दिमाग में सेट हो जाए कि ये सभी काम Raja Ram Mohan Roy जी के द्वारा किए हैं। तो कुछ बातें तो आप डायरेक्टली यहाँ पे समझ पा रहे होंगे, जैसे कि अगर वेदांत ग्रंथ तो वेदांत कॉलेज इन्होंने बनाया था, तो बिल्कुल वेदांत ग्रंथ इनसे है, ठीक है ना। The defence of Hindu theism, तो ये भी Raja Ram Mohan Roy जी के साथ बिल्कुल डायरेक्टली एसोसिएट हो रहा है। हिस्ट्री ऑफ इंडियन फिलोसफी, ये भी Raja Ram Mohan Roy जी के साथ डायरेक्टली आप लिंक कर पा रहे होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये इन्होंने ब्रिस्टल की यात्रा की, इंग्लैंड में गए और ब्रिस्टल इंग्लैंड में फिर इनकी डेथ हो जाती है 1833 में, और ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा इनके नाम पर ही Raja Ram Mohan Roy के नाम पर एक रास्ते का नाम, वे का नाम रखा है और उनका स्टैचू भी आपको ब्रिस्टल में देखने को मिलेगा। तो ये थे हमारे एक Indian freedom fighter, social reformer and father of modern India. तो एक जर्नलिस्ट भी थे, रिफॉर्मर भी थे, एजुकेटर भी थे, थिंकर भी थे और कई सारे इन्होंने काम किए हैं। और इन्होंने एजुकेशन में, सोशल रिफॉर्म में, प्रेस रिफॉर्म में भी कई सारे काम किए हैं। तो 2004 में Raja Ram Mohan Roy जी को टॉप 10 या रैंक 10 बीबीसी पोल में चुना गया था, greatest Bengali of all time, ठीक है। तो फादर ऑफ बंगाल रेनेसांस के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। तो ये पूरी कहानी थी Raja Ram Mohan Roy जी के बारे में। आइए अब अंत में हम बात करते हैं एक छोटे से क्वेश्चन के बारे में। तो आपके लिए क्वेश्चन है जो UPSC का क्वेश्चन है, which of the following statement is not correct about Raja Ram Mohan Roy. तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? पहला स्टेटमेंट है कि इनका जन्म एक बंगाली परिवार में 1772 में हुआ था। दूसरा स्टेटमेंट है 1833 में इंडिया में इनकी डेथ हुई थी। तीसरा स्टेटमेंट है इन्हें राजा का टाइटल मुगल रूलर ने दिया था। और चौथा स्टेटमेंट है इनका एक न्यूज़पेपर था जिसका नाम था संवाद कौमुदी। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे आपको गलत लगता है? तो ये इस क्वेश्चन का आंसर, और पहले जो मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में आपसे जो क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर, दोनों प्रश्नों के आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। रिप्लाई भी मैं आपको वहीं पर दूंगी। साथ ही साथ ये बताइएगा ये हमारा जो नया इनिशिएटिव है परचम की टीम का कि आपको हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स है उनसे उनसे रूबरू कराया जाए, उनके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दी जाए, जिससे एक तो इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी और SSC के आपके बहुत सारे स्टैटिक भी कवर होंगे। तो ये बात भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। So take care and bye bye.